हेलो दोस्तों, लेफ्ट क्लिक करके Vertex मोड में जाऊंगा और दोनों को स्केल कर लूँगा इसके बराबर, जो मेरा बेस है उसके बराबर मैं स्केल कर लूँगा। तो ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से मैं सेट कर लूँगा दोनों को। फोर प्रेस करके मैं देख लूँगा कि कहाँ पे मेरा जो है एज प्रॉपर आ रहा है, ऐसे रख लूँगा। ठीक है, अब ये मेरा बेस हो गया। अब क्या करेंगे, एज मोड में जाएंगे और शिफ्ट प्रेस करेंगे। तो देखिए मेरा यहाँ पे जब शिफ्ट प्रेस किया तो यहाँ पे Extrude लिख के आ रहा है। देखिए Extrude लिखा है, तो मैं जब इस तरीके से अप एक्सिस में करूँगा इसको तो ये Extrude होगा। तो इस तरीके से मैं इसको सेट करते चलूँगा, शिफ्ट के साथ मैं इसको प्रेस करते जाऊँगा और अपने मॉडल को क्रिएट करते जाऊँगा। तो दोस्तों सबसे पहले हमें 2D modelling इसलिए सीखनी चाहिए कि हमारे जो commands हैं वो हमें बहुत अच्छी तरह से आ जाते हैं 2D modelling में। हमें थ्री डायमेंशन में जब हम लोग जाते हैं तो हम लोग स्टार्टिंग में कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम लोग जेड एक्सिस में अपने मॉडल को किस तरीके से रखें। तो दोस्तों मैं यहाँ तक इसको इस तरीके से मैं अभी छोड़ देता हूँ। ये हमारा लास्ट हो गया जो यहाँ पे है, ठीक है, उसको बाद में हम लोग मैनेज करेंगे। अब देखिए हमारे जो मॉडल में क्या सिमिलरिटी है दोनों तरफ। देखिए हम लोग एक तरफ का बनाएंगे, दूसरी तरफ देखिए अपोजिट डायरेक्शन में हमारा सेम दिख रहा है, बस कहीं कहीं पे वेरिएशन दे रखा है। तो हम लोग क्या करेंगे, एक साइड का हम लोग पहले ब्रांचेस बनाएंगे। तो उसके लिए क्या करेंगे, अब हम लोग यहाँ पे एज डालेंगे। एज कैसे डालते हैं, देखिए लेफ्ट क्लिक करेंगे और शिफ्ट प्रेस करेंगे तो यहाँ पे Insert Edge Loop आ गया। ठीक है, मैं दोस्तों शॉर्टकट बता रहा हूँ, शॉर्टकट से हमारा जो है बहुत जल्दी मॉडलिंग होता है। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा जो है एज आ गया। अब एज को हम लोग Extrude करेंगे सेम उसी मेथड से जिस तरीके से हमने किया था। ये देखिए इस तरीके से मैं इसको सेट कर लूँगा। पहले एक बेस बना लूँगा यहाँ से Extrude करने के लिए। ठीक है, अब यहाँ पे देखेंगे कर्व है, तो कर्व को हमें जहाँ पे कर्व होता है वहाँ पे हमारे एजेस थोड़े ज़्यादा आते हैं। ठीक है, तो अभी मेरा यहाँ पे कर्व है तो ये एजेस बहुत आएंगे, तो इस तरीके से पहले मैं सेट कर लेता हूँ कर्व को, और उसके बाद इसके जो एज है उसको मैं इसके एज को इस तरीके से मैं सेट कर लेता हूँ। ये मेरा अब एज सेलेक्ट हो गया। अब मैं इसको Extrude करते चलूँगा। दोस्तों इससे क्या आपको समझ में आएगी कि आपका जो कमांड है किस तरीके से चल रहा है, इसमें कितने commands यूज होंगे टू डायमेंशन में। थ्री डायमेंशन और टू डायमेंशन में सेम ही कमांड यूज होते हैं, बस उसमें एक्सिस का फ़र्क होता है। तो लेकिन आपका जो कमांड चलाने का तरीका है वो बदल जाएगा और आपको मॉडलिंग बहुत अच्छे से आएगी। सेंस आपका जो है डेवलप हो जाएगा। जब आप एक बिगनर के तौर पे जब सीखना स्टार्ट करते हैं तो टू डायमेंशन बहुत ज़रूरी है मॉडल करना, अदरवाइज़ आप कंफ्यूज बहुत ज़्यादा हो जाएंगे कि किस तरीके से हम लोग थ्री डायमेंशन मॉडल करें।
ठीक है दोस्तों, तो पहले मैं एक ब्रांच पहले रेडी कर लूँगा यहाँ तक। ये जो मेरा ब्रांच है यहाँ तक रेडी होगा, उसके बाद मैं इनको डिवाइड करूँगा। जो सबसे हमारा लंबा ब्रांच होगा उसको मैं फॉलो करूँगा पहले। तो ये देखेंगे ये हमारा जो है यहाँ तक का ब्रांच है, मैं ऐसे इसको यहाँ तक रख लेता हूँ, यहाँ तक डिवाइड हो रहा है। अब हम लोग यहाँ तक आ चुके हैं। अब हमारा जो है ब्रांच रेडी हो गया। अब उसके बाद हम लोग ये जो हमारा लीफ एरिया है इसको हम लोग क्रिएट करेंगे। तो लीफ भी हमारा इसी में है, तो इसी में हम लोग लीफ को भी बनाएंगे। दोस्तों इसमें मैं जो हमारे commands हैं कहाँ पे मिलते हैं वो सभी अभी मैं दिखाऊंगा आपको कि जो हमारा मेन्यू बार में है वो कहाँ पे दिखाई देता है, कि मेन्यू में हमारे जो commands हैं वो कहाँ पे अवेलेबल हैं। तो मैं इस तरीके से अभी रफली मैं इसको ब्लॉक कर लेता हूँ, फिर उसके बाद मैं अपने लीफ को फाइनलाइज करूँगा। ठीक है दोस्तों, और उसके बाद सभी लीफ नहीं हम लोग बनाएंगे, ये मैं एक लीफ बनाऊंगा प्रॉपर, फिर उसके बाद मैं कट करूँगा, मिरर करूँगा। देखिए मैं इसमें अभी तो पहले हमारे अभी दो कमांड यूज हो चुके हैं, एक Extrude command हो गया और दूसरा Insert Edge Loop Tool. दो मैंने अभी commands बताए आपको। उसके बाद मैं दोस्तों और भी कमांड इसमें बताऊंगा कि जितने भी नेसेसरी हमारे commands होते हैं सबको मैं बताऊंगा। ये देखिए अब ये हमारा जो मॉडल है इस तरीके से कुछ रेडी हुआ। एक हमारा लीफ जो है रेडी हो चुका है। अब नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को नेक्स्ट पोर्शन के बारे में बताऊंगा। Thank you दोस्तों।